इस बार जो नई बनाऊंगा income tax की बुक, वो इससे बढ़िया बनाने वाला हूं मैं अब। इसके अंदर थोड़े से क्वेश्चन के स्टैंडर्ड नहीं डाले मैंने अभी, मतलब कि पहले ये होना चाहिए, फिर ये होना चाहिए, फिर सेमेस्टर पाँच में तो कर दिया फाइनेंशियल मैनेजमेंट में। अगली बार जो बुक बनाऊंगा पहले हल्के सवाल, फिर उससे भारी, फिर उससे भारी, उससे भारी। अभी जो आपके सवाल है ना यहाँ पे, वो है आपका ईयर के हिसाब से सात आठ नौ दस ऐसे लेके चले, लेकिन नेक्स्ट टाइम से जो बनेगा हमारा उसके अंदर और बेटर हो जाएगा। और इसके अंदर फिर आपको मतलब कि कॉन्सेप्ट किया और उसी से रिलेटेड सवाल मिल गया सीधा। चलिए सवाल पढ़ते हैं। सेकंड सवाल है आपके किताब का ही है ये भी, टेन ईयर का। ये ऑनर्स के अंदर सवाल है। X Y Z three friends on equal house property. एक बच्चे ने पूछा भी था कि सर को ऑनर होगा तो क्या होगा, सब कुछ डिवाइड हो जाएगा। कहता है छह रेजिडेंशियल यूनिट है, it was construct on first July 2014, जो कि बन चुका है। One unit is self occupied by each one of them their residence, the remaining three unit let out monthly rent छह हजार रुपए per unit. The municipal valuation of the property is चार लाख रुपए, पूरे घर का चार लाख है। म्युनिसिपल टैक्स पेड अस्सी हजार रुपए during the previous year. The other expenses, आपका कलेक्शन चार्ज किसी काम का, इंश्योरेंस नहीं है, interest on loan taken construction sir सीधा निकाल के दे दिया। On the let out unit remain vacant for three month, आपका one of the let out unit, कोई भी एक लेट आउट यूनिट था जो कि कितने महीने के लिए खाली रह गया, तीन में। कहता है one of the let out unit three month के लिए वेकेंट रहा। Mister Y could not occupy, mister Y ने ऑक्यूपाई नहीं किया हिज यूनिट एट, और मिस्टर वाई जो था could not occupy his unit eight month and he transfer to the some other city, क्योंकि उसे कहीं और भेज दिया गया तो वो रह नहीं पाया उसमें। He does not own any other house property, इसके पास था नहीं। द अदर टैक्सेबल इनकम, दूसरी इनकम जो इसकी है वो अलग अलग दी हुई है। सवाल में हमें क्या निकालना है, सवाल में निकालना है हमें इनकी टोटल इनकम कंप्यूटेशन करके कि इनकी टोटल इनकम क्या बनेगी। तो सर एक बार समझिए, पहले एक थोड़ा सा डायग्राम से समझाना चाहूंगा। ये मेरा एक पूरा घर है, और इस घर को इन्होंने क्या करा है, कितने यूनिट में तोड़ दिया है, छह यूनिट में तोड़ दिया है इन्होंने। ये इसके हो गए छह यूनिट, ठीक है। और तीन पार्टनर है तो एक एक तो ये खुद ही रह लेते हैं, यानी मान लेते हैं एक है एक्स, एक है वाई और एक है जेड, तो एक एक तो सेल्फ ऑक्यूपाइड हो गया इनका, और एक एक क्या हो गया, लेट आउट हो गया। सवाल में कहता है कि जो लेट आउट वाला भी पोर्शन है ना, द म्युनिसिपल वैल्यू के बाद आगे कहता है सवाल में कि one of the let out unit, मतलब अभी बताया नहीं, बोला इसमें से कोई एक भी लेट आउट यूनिट जो रहा है ना, वो क्या रहा, one of the let out unit remain vacant for three महीने, तीन महीने के लिए ये रहा खाली पे, यानी इसका हमारा ए ट्रिपल आर जब निकालेंगे तो तीन महीने का खाली आ जाएगा। Y could not occupy unit, ठीक है सर, वाई ने अपना घर नहीं लिया तो कोई बात नहीं, फिर भी तो एनएवी इसका जीरो ही आना है। और इस तरीके से ये पूरा क्वेश्चन है। तो हमें क्या करना चाहिए सर, हम इस सवाल को हालांकि दो टुकड़ों में भी बांट सकते हैं, लेकिन तीन टुकड़े में बांट ले तो ठीक रहेगा। और इसमें तीनों की इनकम बतानी है हमें, इसे बोलते हैं हम को ऑनर, मतलब एक मकान के ही क्या है, तीन ऑनर है, तो उसके हिसाब से आपको बताना पड़ेगा। तीन घर को मैं मान लेता हूं एसओ इकट्ठा, जब लास्ट में इनकम आएगी ना तो इन तीनों में हम बराबर बराबर बांट देंगे, तीनों में बराबर बराबर बांट देंगे टोटल इनकम। तो तीन घर एसओ हो गया, एक लेट आउट हो गया, और यहां पे लेट आउट के दो घर और ले लेते हैं। सर लेट आउट भी एक ही कॉलम में हो सकता था, लेकिन फिर वहां पे आपको एक घर जो तीन महीने के लिए वेकेंट रहा वहां पे दिक्कत नहीं आएगी। तो ये वाला घर मैं मान लेता हूं वैकेंसी पे रहा होगा और ये नहीं रहा होगा। सवाल में देता है म्युनिसिपल वैल्यू ऑफ प्रॉपर्टी कितने हैं हमारे सर, चार लाख। तो चार लाख रुपए जो म्युनिसिपल वैल्यू दे रखा है ना, इस पूरे का है। तो आप मुझे बताइए अगर पूरे का चार लाख है तो एक यूनिट का कितना होगा? तो सर चार लाख अगर पूरे का है तो डिवाइडेड बाय छः, और अगर बात करें तो ये तीन यूनिट है तो इसका बनेगा हमारा दो लाख, ठीक है ना, और इसका बनेगा हमारा छियासठ हजार छह सौ छियासठ, और इसका बनेगा एक लाख तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस एमबी। अब अगेन यहां पे क्या एफआर है, क्या यहां एफआर है सर? नहीं है, लेकिन लेट आउट वाले पोर्शन का हम एफआर मान सकते हैं जो एक्चुअल रेंट रहा होगा। और एक्चुअल रेंट क्या है सर? एक्चुअल रेंट है हमारा छह हजार। तो अगर मेरे से एफआर पूछते हो तो सर इसका एफआर आ जाएगा छः हजार इंटू में बारह, बहत्तर हजार, और दूसरे का क्या आएगा, ये दो घर का है तो डबल हो जाएगा, है ना। छह हजार किराया दे रखा था, उसी को किराए को मान लेते हैं हम, इंटू में बारह इंटू में दो, एक चौवालीस। पहले आप देखिए यहां तक समझ में आया आपको, यहां तक समझ में आया आपको? इसमें हर बार दो से मल्टीप्लाई कर रहा हूं, हालांकि मैं एक कॉलम में कर सकता था, लेकिन आपको पहले समझ में आना चाहिए। आप एक कॉलम में करना हो तो एक कॉलम में कर लीजिएगा। सर इसके बाद स्टैंडर्ड रेंट मैं लिख देता हूं हालांकि, लेकिन आपको लिखने की आवश्यकता नहीं है एग्जाम में। फिर expected rent, sir expected rent इसका तो क्या होगा, कुछ नहीं होगा। इसका क्या होगा sir, which ever is higher हो जाएगा ना इसका, तो बहत्तर हजार, और इसका आ जाएगा एक चौवालीस, ठीक है। और ए ट्रिपल आर की हम बात करें जब, तो एंड ऑफ द क्या होगा सर, ए ट्रिपल आर इसका जो होगा, कितने महीने के लिए वैकेंसी था ये वाला घर, तीन महीने, तो इसका आएगा हमारा पांच हजार नहीं छह हजार, एक का तो आ जाएगा छह हजार इंटू में नाइन, चौवन हजार, और एक का आ जाएगा छह हजार इंटू में ट्वेल्व इंटू में टू, दैट इज आ जाएगा अगेन एक लाख चौवालीस हजार। अगर हम जी ए वी के बात करें, आ, सर मुझे किसका डाउट है ये, बच्चे कह रहे हैं सर ये समझ में नहीं आ रहा, अभी पूरा करने दो, समझा देंगे अभी, ठीक है ना। तो जीएवी इसका जीरो आ गया, इसका जीएवी क्या आएगा, लोअर लेंगे यहाँ पे, क्यों, क्योंकि सर ये वैकेंसी का केस है और रूल नंबर फोर कंप्लीट किया है, और ये एक चौवालीस आएगा। माइनस म्युनिसिपल टैक्स अस्सी हजार जो इसने पेमेंट किया है वो कब का किसका पेमेंट किया है, पूरे घर का, तो इसके भी छह यूनिट कर दीजिए, अस्सी हजार इंटू डिवाइडेड बाय छः और इंटू तीन, यहां तो आ जाएगा बीस हजार और अस्सी हजार डिवाइडेड बाय छः, ये आ जाएगा तेरह हजार तीन सौ तैंतीस और ये छब्बीस हजार छः सौ सड़सठ। क्या चा, चालीस तो टोटल अस्सी, अच्छा हाँ इसका चालीस होगा, इसमें तो होगा ही नहीं, हाँ ठीक है ना। अब बच्चे कह रहे हैं एनएवी निकालने के बाद आते हैं आपको लोगों के पास ही, कुछ बच्चे कह रहे हैं सर समझ ही नहीं आ रहा कैसे हो रहा है ये, ये कितना आएगा, माइनस करो, ये आ जाएगा चालीस। मैंने इसको अलग इसलिए किया, समझना अभी बात को। चलिए बच्चे कह रहे हैं सर हमें बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है, क्या करवा रहे हो नहीं करवा रहे हो। चलिए हम दोबारा आ जाते हैं इस क्वेश्चन को अच्छे से, जो मैंने सॉल्यूशन किया इसको दो तरीके से हालाँकि किया जा सकता है, लेकिन जैसे मैंने किया उसके हिसाब से मैं बात करूँगा। सपोज करो मेरा एक ये एरिया है, ये पूरा एक एरिया है, इसके अंदर बात करें तो यूनिट आइडेंटिकल कर देते हैं हम। सर छह यूनिट है, ध्यान दीजिएगा छह यूनिट है, तो ये हो गए इसके छह यूनिट एक मकान के। अब छह यूनिट में ये वाला हो गया सेल्फ ऑक्यूपाइड, ये वाला हो गया सेल्फ ऑक्यूपाइड, ये वाला हो गया सेल्फ ऑक्यूपाइड। तो सर इसका भी एनएवी जीरो, इसका भी एनएवी जीरो और इसका भी एनएवी। तो मैंने क्या किया, सेल्फ ऑक्यूपाइड में तीनों घर को इकट्ठा ले लिया, तीनों घर को इकट्ठा लिया क्योंकि सबका जीरो आना है तो इसको इकट्ठा ले लिया। इसके बाद ये वाला हमारा लेट आउट है और ये वाला लेट आउट है और ये वाला लेट आउट है। सवाल ने ये नहीं बताया कि कौन सा घर वेकेंट रहा, तो हम सेम आइडेंटिकल यूनिट है किसी को मान लो, तो ये वाला घर मैं मान लेता हूं ये किराए पे रहा सिर्फ नौ महीने, ये वाला किराए पे रहा बारह महीने और ये वाला रहा किराए पे बारह महीने। तो जो सिमिलर वाला है जिसमें कैलकुलेशन में दिक्कत नहीं आएगी, इन दोनों की कैलकुलेशन तो एक साथ ही कर लेते हैं दो की, और इसकी हम अकेले कर लेते हैं इंडिविजुअल की। तो ये वाला जो कॉलम है वो इंडिविजुअल का कैलकुलेशन है और ये वाला जो कॉलम है वो दो घर का कैलकुलेशन है इसका। समझ में आई बात? अब एमवी जो है, अगर मैं बात करूँ एमवी की, तो एमवी छह यूनिट है और चार लाख रुपए टोटल था, तो चार को छह से डिवाइड करेंगे तो सर एमवी जो निकल के आएगा वो आएगा छियासठ हजार छह सौ छियासठ रुपए, छियासठ हजार छह सौ छियासठ। और सर ये छियासठ हजार छह सौ छियासठ रुपए की कहानी सब में चलेगी एमवी, सब में चलेगी एमवी छियासठ हजार छह सौ छियासठ का। आपको यहाँ से सारी पिक्चर क्लियर हो जाएगी। अब बताइए सेल्फ ऑक्यूपाइड वाले का मैंने जब तीनों घर इकट्ठा लिया है तो ये तीनों एमवी को मैं जोड़ लूँ तभी तो लिखूं, यहाँ तीनों एमवी को जोड़ लीजिए, एक आध रुपए का फर्क है उससे मायने नहीं रखता, ये आ गया, इसका एमवी ये आ गया, और बाकी दो को इकट्ठा ले रहे हैं तो दोनों एमवी को क्या करेंगे, तो इसका मैंने यहाँ पे ऐसे दिखा दिया। एफआर क्या होता है, जब मिसिंग हो तो जो एक्चुअल रेंट होता है उसी को हम एफआर मान लेते हैं। तो एक्चुअल जो रेंट था ना, क्वेश्चन में बोला कि 6000 महीने के किराए पे है, तो एक घर का अगर मैं निकालूं यहाँ पे तो क्या आएगा सर, एक्चुअल रेंट को 6000 इंटू में 12। दूसरे घर का निकालूं तो सर ये भी आएगा 6000 इंटू में 12, लेकिन यहाँ पे दो घर है, दैट्स वाई मल्टीप्लाई 2 कर दिया तो एक चौवालीस आ गया। इन दोनों में से यहाँ पे तो कुछ रहेगा नहीं, इन दोनों में से जो हायर था वो एक्सपेक्टेड रेंट आ गया। ए ट्रिपल आर में 9 महीने का ये निकाला गया, ये तो पूरा 12 महीने के किराए पे था। तो अब इन दोनों में से क्या लिया जाएगा सर, इन दोनों में से हम ले लेंगे लोअर, क्योंकि हमारा टोटल जो है वो गवर्नमेंट से तो कम नहीं बन रहा, बराबर है, और वैकेंसी भी है, मान लेते हैं कि ये वैकेंसी का मतलब वहाँ कोई नहीं रह रहा है। सर लोअर लेने के बाद ये जीएवी आ गया, एमटी हमने माइनस किया, एमटी तो सर एमटी की बात करें तो एमटी अस्सी हजार है, तो अगर मैं अस्सी हजार को छह से डिवाइड करूँ तो हर किसी का आएगा तेरह हजार तीन सौ तैंतीस रुपए। तो हर किसी का आएगा, तो सेल्फ ऑक्यूपाइड वाले का तो एमटी मिलेगा ही नहीं जो कि बीस था, लेट आउट वाले का तेरह हजार तीन सौ तैंतीस और दो के इकट्ठे मैंने एमटी ले लिया और ये माइनस कर दिया। अब बताइए सवाल आपको समझ में आया या नहीं आया? सवाल आपको समझ में आया नहीं सर? एफ आर के समझ नहीं आ रहा, कब निकालना है क्वेश्चन में और कैसे पता चलेगा? आप हर क्वेश्चन में निकाल लीजिए, एफ आर नहीं पता ना तो जो एक्चुअल रेंट है उसी को एफ आर मान लीजिए, बात खत्म। हर सवाल में निकाल लीजिए। लेकिन हम लोअर और हायर का कॉन्सेप्ट तभी देखते हैं जब वैकेंसी होगा, तब तो भैया लोअर लग जाता है और हायर भी लग सकता है, डिपेंड। लेकिन अगर आपका सेल्फ ऑक्यूपाइड वाला केस हुआ तो ऑलवेज हायर वाला ही जाएगा, पार्टली सेल्फ ऑक्यूपाइड और पार्टली लेट आउट, जैसे कि मैंने पिछले सवाल के अंदर यहाँ पे था भी और ये मैंने आपको नोट भी बताया। तो पिछले सवाल में आप देखेंगे तो सर यहाँ पे एफ आर हमने कैलकुलेट करके ले लिया, अब तो इन दोनों में से लोअर है, चूँकि ये आपका सेल्फ ऑक्यूपाइड का केस था इसलिए हमने इन दोनों में से क्या चूज करा, हायर। अगर यही वैकेंसी होता, वो उस घर में नहीं रह रहा होता बाकी टाइम पे, तो मैं बारह हजार छह सौ से ही करता इसको। क्लियर? कहना है कि सर ई आर में लोअर क्यों लिया, क्योंकि आपका ई आर क्या होता है, एक्सपेक्टेड रेंट में लोअर क्यों लिया, क्योंकि आप सबसे पहले बारह महीने का कैलकुलेट नहीं करोगे क्या? बारह महीने का कैलकुलेट करोगे तो आपके हिसाब से बन रहा है बहत्तर, गवर्नमेंट के हिसाब से भी बहत्तर, आप झूठ तो नहीं बोल रहे गवर्नमेंट से, तो क्या करते हैं हम लोअर लेके कंप्लीट करते हैं इसको।
ठीक है, चलिए सर इसको देखो, मैं चाहता तो इन दोनों को मर्ज कर देता तो फिर वहां पे थोड़ा अमाउंट में आपको दिक्कत हो सकती थी, इसलिए ठीक है ना। तो आ जाते हैं हम आगे, यहाँ पे क्या है एनएवी, एनएवी सर एनएवी तो लिख ही लिया, माइनस में ट्वेंटी फोर ए, यहाँ जीरो होगा, इसका निकाल लेंगे, माइनस में ट्वेंटी फोर बी, तो सर ट्वेंटी फोर ए और ट्वेंटी फोर बी चलिए निकालते हैं। अगर हम बात करते हैं इसका कितना है सात हजार, बारह हजार दो सौ, तो ये आ जाएगा हमारा चौबीस हजार चार सौ, है ना। अब ए, ये ऐसा कैसे हो रहा है, डबल ही है ना इसका, तो ये अच्छा यहाँ पे लोअर लिया हुआ है हमने ना, ठीक है। कितना आ रहा है ये पैंतीस एक सौ निन्यानवे, एक सौ निन्यानवे तो पैंतीस दो सौ कर लेते हैं, ठीक है। ट्वेंटी फोर बी इंटरेस्ट कहता है भैया एक लाख तीस हजार रुपए है, तो एक लाख तीस हजार छह का होगा, तो एक तीस को डिवाइडेड बाई छह कर दें तो इस हिस्से में आ जाएगा हमारा पैंसठ हजार रुपये, इस हिस्से में आ जाएगा सर इक्कीस हजार, और इस हिस्से में आ जाएगा तिरतालीस हजार। अब निकाल लीजिए, ये आ गया पैंसठ हजार माइनस का, ये आ गया पैंसठ हजार माइनस का, इसकी बात कर लेते हैं, कितना आ गया छः हजार माइनस का प्लस का, प्लस का, और ये आ जाएगा अड़तीस हजार आठ सौ। अब यहाँ पे हालांकि टोटल इनकम निकालनी पड़ेगी, क्वेश्चन में यहाँ पे मेंशन नहीं है, लेकिन हाँ जब अदर इनकम दे दे तो इसकी टोटल इनकम भी निकालनी पड़ेगी। तो अब टोटल इनकम की कंप्यूटेशन करके दिखा देते हैं आपको कैसे किया जाएगा। सर टोटल इनकम की कंप्यूटेशन इधर बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है।
आप तीन पार्ट में बांट दोगे इसको। सर तीन पार्ट में क्यों बांट दोगे? क्योंकि तीन दोस्त हैं, तीन भाई हैं, पता नहीं क्या है ये, तीन दोस्त हैं। सबसे पहले तो हाउस प्रॉपर्टी की इनकम बांटते हैं इसमें। हाउस प्रॉपर्टी की इनकम एक्स वाई जेड, तो सर हाउस प्रॉपर्टी की इनकम अगर मैं निकालूं आई एच पी, तो सर माइनस पैंसठ हज़ार और प्लस का अड़सठ सौ एक, यानी अड़सठ सौ ही मान लो, और प्लस अड़तीस आठ सौ, तो कितना आता है निकल के ये उन्नीस नेगेटिव या पॉजिटिव? क्यों अड़सठ सौ है ये, उन्नीस चार सौ नेगेटिव, उन्नीस चार सौ नेगेटिव आ गया, तीनों में बांट दो तो ये आ जाएगा चौंसठ सौ छियासठ, ये नेगेटिव आ गया हाउस प्रॉपर्टी से लॉस। अब सर इसकी इनकम कहता है अदर टैक्सेबल इनकम, तो अदर इनकम अब ये किस हेड से है बताया नहीं, तो नब्बे एक लाख वन पॉइंट टू लाख, बस इसको जोड़ दीजिए, ये आ गया टोटल इनकम। तिरासी पाँच सौ चौंतीस, तिहत्तर नहीं तिरानवे तो हो गया, एक तेरह, ये इसकी इनकम आ गई। यहाँ तक करके दिखाना है आपको ये सवाल। हाँ वो आ, दो रुपये राउंड फिगर कर दिया, एक आध रुपए का फर्क हो सकता है, वो मायने नहीं रखता आपका, वो राउंड फिगर में ऊपर नीचे हो जाता है, ठीक है ना। क्लियर है ये सवाल आपको?